दोस्तों, अगर आपका एप्लीकेशन Google Play console में है और आपके पास इस तरीके का डेडलाइन का मेल आता है तो आपको इस वीडियो को ज़रा सा भी मिस नहीं करना है। और वीडियो में जो भी सारे इन्फॉर्मेशन मैं बताया है एक एक पॉइंट आपका काम में आने वाला है। अगर आप इस वीडियो का आप स्किप करते हो तो आपको फ्यूचर में समझ में नहीं आएगा आपको क्या करना चाहिए। और इस डेडलाइन के हिसाब से आपको Google Play console के अंदर कुछ चेंजेस करना पड़ेगा, Data safety सेक्शन के अंदर आपको कुछ अपडेट करना पड़ेगा। अगर आप इस अपडेट को मिस करते हो, वो चेंजेस नहीं करते हो तो फ्यूचर में आपका एप्लीकेशन अपडेट को ब्लॉक कर दिया जाएगा। आप फ्यूचर में कोई एप्लीकेशन अपडेट नहीं कर सकते हैं। तो गाइज सारे इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, जैसे कि why this update, ये इस अपडेट क्यों है, what to do, आपके इस अपडेट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, if you ignore this update what impact, अगर आप इस अपडेट को इग्नोर करते हो तो आपका Google Play console के अंदर एप्लीकेशन में क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। According to the Google Play console new update, how to create account deletion page, आपका एप्लीकेशन का Data safety सेक्शन के अंदर आप एक डिलीशन पेज कैसे ऐड करोगे, ये सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। Google Play console में Data safety सेक्शन को लेकर काफ़ी सारे अपडेट होता रहता है। पहले जब आप Google Play console में Data safety form भर रहे थे, कुछ बात को आपको ध्यान में रखते हुए आपको Data safety form भरना पड़ रहा था। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है और बताया है कि कैसे Data safety form को भरना होता है। वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो का लिंक भी दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, देख लेना। लेकिन Data safety सेक्शन के अंदर कुछ ऑप्शंस और ऐड कर दिया गया है, जिसको ध्यान में रखते हुए आपको एप्लीकेशन अपलोड करना होगा या फिर अपडेट करना होगा। तो गाइज इस वीडियो को जरूर देखना है। तो चलिए गाइज वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल अभी तो सब्सक्राइब नहीं कर रहे तो सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन को दबा के ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं आपके लिए लेकर आता हूँ ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक, इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, ठीक है गाइज। तो वीडियो को लाइक करके भी मोटिवेशन दिला दो। अभी वीडियो की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो में मैं दो टाइप के एप्लीकेशन का बात करूंगा, जैसे कि यूजर का डाटा कलेक्ट होता है, जैसे कि यूजर का personal information, name, email ID, address वगैरह अगर आप कलेक्ट करते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा। अगर आप यूजर का डाटा कलेक्ट नहीं करते हो, आप एक भी कोई डाटा यूजर का कलेक्ट नहीं करते हो, फिर भी यूजर का डाटा कलेक्ट होता है। यानी जैसे आप एडवर्टाइजमेंट वगैरह यूज करते हो या फिर पुश नोटिफिकेशन यूज करते हो, फायरबेस का कोई एनालिटिक्स वगैरह ऐड करते हो, तो उस केस में क्या होता है कि ऑटोमेटिकली यूजर का डाटा कलेक्ट हो जाता है। जैसे कि यूजर का डिवाइस आईडी हो गया, उसका जो लोकेशन हो गया, ये सारे कुछ डाटा जो कलेक्ट हो जाता है। आप खुद डाटा कलेक्ट नहीं करते हो फिर भी आपका एप्लीकेशन में डाटा कलेक्ट हो जाता है, ठीक है। उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर आपका यूजर का डाटा कलेक्ट करते हो, जैसे कि उनका personal information, name, email ID, address, phone number, UPI ID, ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन अगर आप कलेक्ट करते हो और खुद का डाटाबेस में डाटा स्टोर करके रखते हो, इसका मतलब आप यूजर का डाटा कब कलेक्ट करते हो, जब एप्लीकेशन में अकाउंट क्रिएशन का फीचर होता है। मान लीजिए आपका एप्लीकेशन है, उसमें आप अकाउंट क्रिएशन का फीचर दे रखे हो, लॉगिन साइन अप का जो फीचर होता है, कोई अर्निंग टाइप का एप्लीकेशन हो गया और कोई एजुकेशन टाइप का एप्लीकेशन हो गया, उसमें क्या होता है कि यूज़र का जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन लिया जाता है अकाउंट क्रिएशन होने के लिए। अब Data safety सेक्शन के अंदर ये ऐड कर दिया गया है, अगर आप यूज़र का डाटा कलेक्ट करते हो, अगर यूज़र जब चाहेगा उसका डाटा डिलीट करने के लिए तो आप यूज़र का डाटा डिलीट करना ही पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको और थोड़ा डिटेल में समझा देता हूँ। जैसे कि मान लो एक आपका एप्लीकेशन है कि Google Play console में है और एक यूज़र एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके उसमें साइन अप का प्रोसीजर स्टार्ट कर दिया। जैसे साइन अप किया तो उसका अकाउंट बन गया और यूज़र का डाटा आपका डाटाबेस में स्टोर होकर रह गया। और इन फ्यूचर किसी भी कारण से यूज़र आपका एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देता है और अनइंस्टॉल करने के बाद अकाउंट बनाते समय जो इन्फॉर्मेशन दिया था वो इन्फॉर्मेशन अगर यूज़र डिलीट करने के लिए चाहेगा, आपको एक रिक्वेस्ट भेजेगा, वो रिक्वेस्ट आपके पास आएगा, वो रिक्वेस्ट के हिसाब से आपको यूज़र का डाटा डिलीट करना पड़ेगा। अभी आप बोलोगे यूज़र कैसे रिक्वेस्ट करेगा। Google Play स्टोर के अंदर जो भी आपका एप्लीकेशन रहेगा उसके जस्ट नीचे Data safety सेक्शन के अंदर एक लेबल ऐड कर दिया जाएगा, you can request that data be deleted. इसी ऑप्शन के ऊपर यूजर क्लिक करेगा तो आपके पास एक रिक्वेस्ट आएगा, उसी रिक्वेस्ट के हिसाब से आपको डाटा डिलीट करना पड़ेगा। तो इसी रिक्वेस्ट कैसे आएगा, आपको एक यूआरएल देना पड़ेगा, एक वेबसाइट का यूआरएल देना पड़ेगा, जो कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा आगे चलकर आपको क्या करना पड़ेगा, ठीक है। सो गाइज, मैं अभी आपको बताता हूँ ये अपडेट जो Google Play console data safety के अंदर ऐड किया है, ये क्यों ऐड किया है। जैसे कि मान लो Google Play स्टोर के अंदर ऐसे काफ़ी सारे एप्लीकेशन अवेलेबल है जिसके अंदर अकाउंट क्रिएशन का फीचर रहता है। जैसे आप अकाउंट क्रिएशन करोगे तो उसके बाद आपका ईमेल एड्रेस या फिर आपका फ़ोन नंबर मांग लिया जाता है। उसके बाद फ्यूचर में अगर आप उस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देते हो तो आपका जो फ़ोन नंबर दिए होंगे उसी फ़ोन नंबर के अंदर काफ़ी सारे स्पाम होता है और बहुत सारे ऐसे मैसेज आता है कि आप इतने रुपीज़ जीत गए हैं, आप इसी लिंक के ऊपर क्लिक करो, ऐसे बहुत तरह का स्पाम होता है। सेम चीज़ ईमेल के अंदर भी वही होता है। और इसमें क्या होता है कि यूजर का डाटा वगैरह लीक हो जाता है और यूपीआई और यूपीआई आईडी वगैरह पूछ लिया जाता है और आपका फ़ोन पे या फिर गूगल पे या फिर आपका यूपीआई आईडी जो भी यूज करते हो उसके अंदर से अकाउंट से पैसे काट लिया जाता है। तो ये बहुत सारे फ्रॉड होता है। और इस स्पाम को रोकने के लिए गूगल ये स्टेप लिया है कि अगर यूजर एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद जो अकाउंट बनाते समय जो डाटा अपलोड किया है और अनइंस्टॉल करने के बाद वो डाटा अगर डिलीट करने के लिए चाहेगा तो आपको डाटा डिलीट करना ही पड़ेगा। अगर आप डाटा डिलीट नहीं करोगे, अगर Google Play console को पता चल गया कि आप यूजर का डाटा अभी भी डिलीट नहीं करते हो तो आपका एप्लीकेशन का अपडेट को रोक ब्लॉक कर दिया जाएगा या फिर आपका एप्लीकेशन को Google Play console से रिमूव कर दिया जाएगा, क्योंकि ना ये Google Play console का पॉलिसी खिलाफ हो जाएगा। आप इस तरीके का एप्लीकेशन अपलोड नहीं कर सकते हैं Google Play console के अंदर।
अभी चलिए गाइज मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप यूजर का डाटा कलेक्ट करते हो तो आपको Data safety का फॉर्म किस तरीके से भरना पड़ेगा, जैसे कि आपका data play data safety form Google Play console में एक्सेप्ट हो जाएगा। जिस प्रोसीजर को मैंने फॉलो करके Google Play console से Data safety form को अप्रूव कराया है वो ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। आप इस ट्रिक को फॉलो करके अपना Google Play console के अंदर आपके एप्लीकेशन का Data safety सेक्शन को भी भर सकते हो। तो चलिए गाइस, सबसे पहले एप्लीकेशन का डैशबोर्ड यहाँ पे जैसे ओपन हो जाएगा तो लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे ऐप कंटेंट के अंदर आ जाना होगा। ऐप कंटेंट के अंदर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो वन डिक्लेरेशन नीड्स अटेंशन। अगर आप पहले से Data safety form भर रखे हो तो आपके सामने ऐसे ही आएगा, अगर नहीं भरा है तो भी आपके सामने ऐसे ही आएगा। तो गाइज अगर आप भर रखे हो तो आपको मतलब जो स्टेप्स से कुछ ऐड कर दिया गया है उसके हिसाब से आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंजेस करना होगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो क्लियरली ये जो चेंजेस किया है इसमें ऐड कर दिया गया है, कुछ नया क्वेश्चन इसमें ऐड किया है जो कि आपको आंसर देना पड़ेगा। तो यहाँ पे अपडेट डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सेम टू सेम आपको यहाँ पे दिख जाएगा जैसे पहले दिख रहा था। यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे देख सकते हो डाटा कलेक्शन एंड सिक्योरिटी के अंदर आप पहले से येस कर रहे थे और इसके नीचे भी इंस्क्रिप्टेड जो है यहाँ पे भी येस कर रहे थे, लेकिन अब Data safety के अंदर और कुछ क्वेश्चन ऐड कर दिया गया है जो कि आंसर आपको देना पड़ेगा। ये Account Deletion का कुछ क्वेश्चन मांगेगा तो आपको यहाँ पे आंसर देना पड़ेगा। ये सिर्फ उस टाइप के एप्लीकेशन के अंदर करना होगा जिसके अंदर अकाउंट क्रिएशन का फीचर हो, जिसके अंदर आप यूजर से यूजर नेम, पासवर्ड, ऑथेंटिकेशन और कुछ और डाटा कलेक्ट करते हो तो इस केस में आपको यहाँ पे टिक मार्क लगाना होगा। जैसे कि यहाँ पे मैंने क्लिक कर लेता हूँ, कोई एक ऑप्शन के ऊपर टिक मार्क लगाने के बाद यहाँ पे देख सकते हो और डिलीट अकाउंट यूआरएल का एक आपको देना पड़ेगा, बॉक्स ओपन हो जाएगा, इसके अंदर एक यूआरएल आपको देना पड़ेगा। ये क्या होता है कि आपको एक यूआरएल बनाना पड़ेगा, एक पेज बनाना पड़ेगा, उस पेज का जो यूआरएल बनेगा Google Play console को, मतलब play console data safety section के अंदर आपको यूआरएल देना पड़ेगा। तो ये सिर्फ यूजर के लिए है। मान लीजिए आपका एप्लीकेशन यूजर अनइंस्टॉल कर लिया और यहाँ पे अकाउंट डिलीट करने के लिए यहाँ पे आता है, आपके एप्लीकेशन के जस्ट नीचे आएगा Data safety सेक्शन के अंदर आपको यहाँ पे जो लेबल शो करेगा तो यहाँ पे गो टू डेवलपर का साइड एक ऑप्शन होगा। जैसे यहाँ पे यूजर क्लिक करेगा तो डायरेक्ट वो जो पेज आप बनाओगे उसके अंदर पहुँच जाएगा। और अकाउंट बनाते टाइम आप जो जो डिटेल्स लिए हो वो डिटेल्स आपको एक पेज के अंदर भरना पड़ेगा। कुछ इस तरीके से भर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे मैंने कुछ आपके लिए सजेशन लेकर आया हूँ। Fill the all valid data which is used in app, कुछ इस तरीके से टाइटल दे सकते हो, उसके नीचे नोट दे सकते हो, do not share wrong information, कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं होना चाहिए। अगर रॉन्ग इन्फॉर्मेशन होता है तो और कुछ आपके हिसाब से यहाँ पे ऐड कर सकते हो जैसे यूजर इजीली समझ पाए, ठीक है। तो उसके बाद नेम तो आप कलेक्ट करते हो वो आपको ऐड करना होगा, ईमेल आईडी भी कलेक्ट करते होंगे और मोबाइल नंबर और एड्रेस वगैरह, मतलब नहीं तो और अदर कुछ डाटा कलेक्ट करते हो, यूपीआई आईडी नहीं तो बैंक स्टेटमेंट वगैरह कुछ अगर और कुछ करते हो तो आप इसे भरना पड़ेगा। उसके बाद एक बटन दे सकते हो रिक्वेस्ट टू डिलीट, तो यहाँ पे जैसे यूजर क्लिक करेगा तो आपके पास रिक्वेस्ट पहुँच जाएगा। और मैंने आपको जो डेमो पेज दिखाया है उस टाइप का पेज बना के एक यूआरएल आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। ब्लॉगर डॉट कॉम से भी आप बना सकते हो, इसमें भी बन जाता है आसानी से, फ्री फ्री में बन जाएगा आपका वेबसाइट। तो ब्लॉगर डॉट कॉम से बना के एक पेज बना के इसमें प्रोवाइड कर दीजिए, ठीक है। यूजर चाहेगा तो रिक्वेस्ट लेके अकाउंट डिलीट कर सकता है। तो गाइस इसके नीचे और देख सकते हो कि क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, तो आपको यहाँ पे येस के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। येस करने के बाद आपको दोबारा यहाँ पे पूछेगा डिलीट डाटा यूआरएल, तो आपको वही वाला यूआरएल दे देना होगा। यहाँ पे दो जगह पे यूआरएल सबमिट करना होता है। यहाँ पे चलिए हमने एक यूआरएल सबमिट कर लेते हैं, मैं आपको डेमो के लिए दिखा रहा हूँ, आपको ऐसे ही भरना होगा, ठीक है। उसके बाद इतना सा कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ पे मैं एक बात और बता देता हूँ, जो कि मैंने यहाँ पे यूजर और पासवर्ड का जो ऑप्शन भरा था, अगर आप ऑथेंटिकेशन वगैरह यूज करते हो तो उस केस में भी आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। ये सारे बहुत सारे ऑप्शन है। तो यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट के ऊपर जैसे क्लिक करोगे तो गाइज यहाँ पे आपको Data safety का जो कैटेगरी है यहाँ पे भरना पड़ेगा, जैसे कि location, personal information, device ID और ये बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। जैसे कि हमने पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करके यहाँ पे नेम, एड्रेस, जो डिटेल्स, फ़ोन नंबर वगैरह यहाँ पे भर के नेक्स्ट करके सेव करना होगा। तो ये तो हो गया जिसके अंदर डाटा कलेक्ट होता है। अब मैं आपको बताता हूँ, अगर आप यूजर से कोई डाटा कलेक्ट नहीं करते हो फिर भी ऑटोमेटिकली डाटा कलेक्ट हो जाता है, तो उस केस में आपको क्या करना होगा, यहाँ पे अपडेट डिक्लेरेशन जो है इसके ऊपर सिंपल सा क्लिक कर देना होगा। तो इसी ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद जैसे पहले आ रहा था वैसे ही आएगा, तो नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे। उसके बाद गाइज यहाँ पे जो पहले पूछ रहा था कि डाटा कलेक्ट शेयर करते हो तो यहाँ पे येस करेंगे। उसके बाद एनक्रिप्टेड के ऊपर येस करेंगे। उसके बाद नीचे देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शन है, इसके ऊपर किसी के ऊपर भी हमको क्लिक नहीं करना है, सिंपल से हमको यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट एप्लीकेशन के अंदर क्या क्या ऑटोमेटिकली डाटा कलेक्ट होता है वो आपको यहाँ पे भरना पड़ेगा। जो लोकेशन, डिवाइस आईडी, ये इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, वो वीडियो का आप जरूर देख सकते हो। तो गाइस सिंपल से हमने यहाँ पे नेक्स्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट करने के बाद जो आप कंप्लीट कर रहे होंगे इसके अंदर टिक मार्क आ जाएगा, तो यहाँ पे फिर से नेक्स्ट करेंगे। देख सकते हो कोई भी हमने डाटा कलेक्ट नहीं करते हैं। फाइनली सेव के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट यहाँ पे जाएंगे go to publishing overview. Next overview के अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको सेंड करना होगा, send one changes to review, तो यहाँ पे क्लिक करके फिर से रिव्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो गाइज ये कुछ टाइम लेगा तो चला जाएगा Google Play console के पास और कुछ टाइम के बाद आपका एप्लीकेशन को लाइव कर देंगे अगर आप सही सही भरा है तो, ठीक है। दोस्तों इतना सा सेटअप करने के बाद अगर आपका मन में और कुछ डाउट है और कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। Data safety form को भरो और कुछ दिक्कत होता है, कुछ एरर आता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, नहीं तो व्हाट्सएप में हमारे साथ भी जुड़ सकते हो। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी है, उसके अंदर भी प्रॉब्लम शेयर करो, आपका प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगा। Google Play console account deletion का ये जो अपडेट आया है उसके बाद हमने जो स्टेप ले रहे हैं ये सारे इनिशियल स्टेप है। हो सकता है इसके अंदर हमने कुछ स्टेप लेने के बाद, कुछ अपडेट करने के बाद Google Play console के अंदर हमारा एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाए या फिर सक्सेसफुल हो जाए। अगर कुछ एरर आता है, अगर रिजेक्ट होता है, कुछ और प्रॉब्लम आता है तो आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट करो, हम कोशिश करेंगे इसका जो प्रॉब्लम है जल्दी से जल्दी सॉल्व करके हम आपको अच्छे रिजल्ट दे पाएँ, ठीक है।
आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पूरा समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपको Data safety Account Deletion का फॉर्म भरना पड़ेगा और साथ में ये अपडेट क्यों हुआ है, सारी कुछ डिटेल में मैंने इस, इस एक वीडियो के अंदर क्लियर किया है। तो वीडियो को बनाने के लिए बहुत मेहनत लगी है, तो गाइज वीडियो को जरूर लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे तो सब्सक्राइब करो। मैं आपके लिए ऐसे ही और भी लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँगा और Google Play console related और एप्लीकेशन डेवलपमेंट रिलेटेड वीडियो अब हमारे चैनल से टाइम टू टाइम देख सकते हो। तो guys so finally thanks for watching.